हाई गईस कैसे आप सब यह रेड्मी का के 50 आई और मैं आज इसका एक रिव्यू देने वाला हूं कि यह फोन आपको पर्चेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए क्योंकि यह 26 रुपे का लॉंच किया गया था सब्सक्राइब करना चाहिए आज वही बात करेंगे देखो मैं इसकी प्रॉपर रिव्यू देने वाला हूं बहुत टाइम से यूज कर रहा हूं तो मैं आपको सही तरीक से बता सकता हूं यह फोन आपके लिए है कि नहीं है सो लेट स्टार्ट सो गईस एक ही दिवांड है वह आप सब्सक्राइब कर दे बैल बटन दबा दे क्योंकि आपका सपोर्ट चाहिए तो रेटमी ने काफी तेरवा बैक किया यहां पर के सीरी के साथ एंड काफी अचा बैक किया बड़े आहां पर यह थोड़ा सा पहले वा गया गया है वह काफी जादा तकड़ा है ना इस फोन कम विदा मीडियाटक डामन सीटी 8100 जो कि इस प्राइस पॉइंट पर प्रसेसर यहां पर मान सकते हैं और मैं इसकी परफॉर्मस के बारे में डेफिनिटी कह सकता है इस वेरी गुड यूफ यूफर 3.1 के साथ आता है यहां पर हैवी हवी टास्क कर रहे हैं लाइक आप बहुत तगड़ी वाली गेमिंग करने के उखशिश कर रहे हैं तो यहां पर यहां पर यहां पर यह काफी स्मूदली करता है बीजी माई 90 हर्ट का यहां पर आपको देखने को मिल जाता है ऑप्शन 90 fps वे आप खेल सकते ह है मुझे सीप्यों फ्रोडल भी थोड़ा सा बरहुसा कम होने लगाए क्योंकि मैं कॉफी सार फोन में देख रहों ग्राफ जो है वो गलत शुकरता है रियल लाइफ में फोन काफी बढ़िया काम कर रहा होता है एंट चीज मापको बता सकता हूं फोन में जितना मर्जी पा लगेगा तो हाडवेर लेवल पर नो कॉम्प्रोमाइस मैं डेफिनियर इगा सकता हूं एंड अल्सों सॉफ्ट्र साइट यहां पर मियूवाइट थर्टीन देखने हो मिलती है प्लस एंड्रोइड 12 के उपर यह चलता है एंड यह मैंने पहला फोन है जहां पर को नोवा ल फोन जब एकनम से क्लीन हो जाता है एंड एजी ती यूज हो जाता है और आपको यहां पर कोई मेजर बग देखने को नहीं मिलता है बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बार में डिस्प्ले इस लिटल बिट इंट्रस्टिंग एंड कुछ-कुछ लोगों के लिए डिसप्व बहुत सारी LCD फोन से मतलब इसकी जो क्वालिटी है वह बहुत तगडी है आउट्डोर विजिबिल्टी भी अच्छी है और मीडिया कॉंटेंट देखने में मजा आता है यहां पर डॉल्भी विजिन का सपोर्ट दिया है नेट्फिक्स में यूट्यूब पे अच्छी आर क अगर मैं इसको डेफिनिटी साइड बासाट के साथ कंपेर करूंगा तो हां मुझे यह इस पेखी लगी बाट अगर मैं इस फोन को यूजर कर रहो हूं मुझे डे-to-day टास्क में डे-to-day लाइफ में यह बिल्कुल भी यहां पर प्रशान नहीं करती है इत्सक डिस्प्ल नहीं है यह नहीं बहुत जादा अच्छा टेक्स्टेट बैक है इसके उपर स्क्रैच नहीं आते जल्दी एंड प्लस यहां पर को स्मजस वरा या फिंगर्बिंट कुछ भी चपते नहीं है और इसलव इस माइफ़ेरे यह सबसे बढ़िया लगा में अब को प्लस यहां पर मैं डेफिनिटी अइंड होने के कारण यहां पर पहली बात तो फ्लाट फ्रेम बट पीछे सो बॉडी कर्फ जिसके कारण होल्डिंग इसकी काफी अच्छी है यहां पर फ्लाट होते वह यह क आपको क्या पताया था Dolby Vision Dolby Atmos का सपोर्ट भी है तो यहां पर आप जब यह फोन्स प्लग करते आपने वायर वाले आपको जो आउपूट मिलता है वह तगड़ा मिलता है यार मुझे इसके हैप्टेक्स बहुत पसंद आए मतलब एक वह फ्लाक्शिप ग्रेड के हैप्ट चोड़ देता हूं अल्ट्रावाइड इस ओके डू यूस बट अगर माँ बात करूब प्राइमरी जब आप नेचर शॉट्स की जब आप स्काई की शॉट्स लेते हो यह जबरदस डायमिक रेंज के साथ फोटोस ले लेता है डिटेल काफी तगड़ी आती है कलर भी काफी रहता है यहां पर फोटोग्रिफी करने में मजा नहीं आता है अगर आप नेचर की फोटोस आदा कीशतो फ्लावर्स की लेनी है पानी के लेनी है इट विल गिव यू गुड रिजल्स तो यह चीज आपको याद रिखनी है नाइट में इट गिवस डीटेल और बट मैं यह नहीं कहूंगा इट सबस्क्राइब इस अच्छी फोटोस निकाल लोगे वीडियो में इस गुर्ट में स्टेबिलिटी वेरा दिखने को मिल जाती है बट अगर आप 1080-60 वेरा में करोगे तो इतनी नहीं दिखने को मिलती है 30fps पे स्टेवल फ्रेंट कैमरा पे भी ठीक है देखो 5G तो इंडिया में काफी जल्दी आने वाल है वैसे प्रॉमिस देट के उपर नहीं है बट सेल आएगा तो से इसके अंदर 12 5G बैंट से काम करेंगा बैटरी पे कोई कंप्रोमाइज नहीं है 5080 mH की बैटरी है और इसका बैकप इस इंसेन मैं बहुत लंबे तक चल आपके पास को 120W charger है आपके पास कोई फोन ऐसा है जिसके साथ आता है तो वह भी सपोर्ट करता है तो देर्स नो इश्यू तो गाइस मैं की चीज बुलूगा कर आपको एक तगड़ा वाला गेमिंग फोन चाहिए आपको हाडवे लेवल तगड़ा चाहिए आपको यहां प यहां पर मुझे अच्छा लगा इस प्राइस पर आजकल हेटफोन जैक में निकलता दा रहा है तो यहां पर आपको पता सकते हो आपको वीडियो कैसी लगी है अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रो से करना सब्सक्राइब दो चैनल आपकी सपोर्ट की बहुत सादा है एंड मैं आपको ऐसे ही बड़े बड़े रिव्यूस देता रहूंगा सो मैं आपको मुलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए कीप चेसिंग रिम्स